नमस्कार मेरे फ्यूचर डॉक्टर्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे।
हेलो बच्चों, हेलो, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी बच्चे अपने घरों पर एकदम स्वस्थ हैं, मस्त हैं और बढ़िया से इस सेशन को देखने वाले हैं। तो बुला लीजिए अपने बाकी दोस्तों को भी, सभी दोस्तों को ये सेशन शेयर कर दो बेटा, क्योंकि आज का सेशन भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है, जो कि आपको ईयर लॉन्ग फायदा देने वाला है। अगर आज की प्लानिंग को आप सही तरीके से एग्जीक्यूट करेंगे पूरे साल भर, तो आपको कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो हेलो जी, हेलो बच्चों, हेलो, गुड आफ्टरनून यार, गुड आफ्टरनून, कैसे हो आप सभी? आ जाइए फटाफट से।
वेरी वेरी गुड आफ्टरनून सभी को। तो आज हम एक इंपॉर्टेंट सा सेशन लेकर आए हैं, है ना।
जी सर,
मतलब अभी हमें ये तो समझ में आ गया है, है ना, जैसे नीट के बाद वाले दिन हमने एक बढ़िया वीडियो बनाया था, उस वीडियो में मैंने आपसे पूछा भी था कि यार आपकी क्या गलतियां हुई है, है ना। देखो सबसे पहली बात कि अगर आपको अगले साल नीट में और बेहतर करना है या अपना बेस्ट देना है तो उसके लिए आपको सबसे पहले कबूल करना होगा कि आपने क्या-क्या गलतियां करी है और क्या गलतियां हुई थी आपसे, तो उन्हें इस साल ना दोहराते हुए और बेहतर करना होगा।
जी सर,
साथ ही साथ अभी हम आपसे कुछ ऐसी बातें शेयर करने वाले हैं ना, कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट सी बातें शेयर करने वाले हैं जिससे आप अपनी नीट के स्कोर में इसी साल स्टार्टिंग से, जब से आपके टेस्ट होंगे तब से आप साढ़े छह सौ प्लस का टारगेट लेकर चलो।
बिल्कुल। स्टार्टिंग से ही आपको ये सोच करके चलना है कि मेरा तो जो लेवल है ना वो मेंटेन रहना चाहिए पूरे साल भर। जहां पर अगर आपके 300 नंबर आ रहे हैं, कोशिश करें इसको 400 के लाने की, जहां 400 आ रहे हैं कोशिश करें इसको 500, 500 को कोशिश करें 600, 650। आपको टारगेट फिक्स करना है कि मुझे हर टेस्ट में 650, 600 प्लस मार्क्स लेकर के आने हैं। यही कंसिस्टेंसी बेटा तुम्हें लास्ट में रिजल्ट दिखाएगी। जो हम साल भर मेहनत कर रहे हैं, जो टुकड़ों टुकड़ों में हम बार बार टेस्ट दे रहे हैं, वही टेस्ट कहीं ना कहीं लास्ट में जाकर के हमारे लिए फ्रूटफुल रहेंगे और बहुत बढ़िया रिजल्ट देने वाले होंगे। इस बार बहुत सारे बच्चों ने, यार तुम में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो इस बार रिपीट करेंगे, क्योंकि उनको लगता है कि हमने बहुत सारी मिस्टेक्स करी है, हमने चीज़ों को ढंग से नहीं पढ़ा, हम थोड़ा लापरवाही कर गए या हमने थोड़ा सही तरीके से ध्यान नहीं दिया, लेकिन अब हमें लग रहा है कि यार ये पेपर हम निकाल सकते थे।
बिल्कुल सर, बिल्कुल, है ना,
तो अब उनको कहीं ना कहीं ये लग रहा होगा कि यार काश एक मौका और मिल जाए, या मैंने ये गलतियां नहीं करी होती तो मेरे 600 प्लस मार्क्स तो आ ही रहे थे।
बिल्कुल सर, आप बिल्कुल सही बोल रहे हो। कल भी मेरे काफ़ी सारे बच्चों से बात हुई, तो जो मेन समस्या या जो मेन प्रॉब्लम मुझे समझ में आई है ना, वो आप लोग भी बता सकते हो कि आप लोगों के साथ भी ऐसा हुआ क्या।
जी सर, जी
एक बच्ची बोलती है सर मुझे सब कुछ आता था, मैंने बढ़िया से प्रिपरेशन करी, लेकिन मैंने पूरे साल भर टेस्ट बहुत कम लगाए थे।
जी।
अब जब नीट का पेपर देने बैठे तो नीट का पेपर देते वक्त हमें लगा कि यार ये मुझसे क्वेश्चन नहीं बन रहा है, या एकदम से लगा ये पढ़ा पढ़ा से लेकिन भूल से गए।
जी सर,
वही सारी चीजें जब घर आकर देखी तो पूरा पेपर लगा के अरे ये तो हमसे कर लेते, ये तो ये वाला फॉर्मूला भी बताया गया था, सब कुछ क्लास में बताया गया था, सब कुछ क्लास में बताया गया था।
अब जी सर, बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर आपने लास्ट टाइम पर जो सीरीज चलाई थी उससे बहुत ज़्यादा फायदा हुआ, लेकिन यार हमने तो बहुत कुछ कराया, सब कुछ करवाया, लेकिन फिर भी बहुत सारे बच्चों के मार्क्स नहीं आ पाए।
हाँ।
तो उसमें कहीं ना कहीं आपने यह सोचा होगा, ये जरूर फील किया होगा कि अगर इस एग्जाम की प्रिपरेशन हम स्टार्टिंग से ही कर रहे होते, जो हमने लास्ट में कुछ दिनों मेहनत करी है, अगर वो मेहनत हम पूरे साल भर करते तो कितना फायदा होता बेटा।
बिल्कुल सर,
जहां पर हम पहले एक चैप्टर को एक दिन दो दिन दे रहे हो आप घर पर बैठ करके, और जहां पर अगर आप स्टार्टिंग से बढ़िया से उसका फुल लेक्चर देखोगे, प्रॉपर प्रॉपर पूरी चीजें देखोगे, तो आप तो उसकी हर एक रग रग से वाकिफ हो जाओगे। बढ़िया से क्वेश्चंस लगाओगे, बढ़िया से नोट्स बनाओगे, शॉर्ट नोट्स बनाओगे, प्रॉपर टेस्ट दोगे, तो फिर मुझे नहीं लगता कि कोई जरूरत है आपको एक्स्ट्रा मेहनत करने की। इसको पूरे साल भर करना है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, है ना। और सर इसके अलावा काफ़ी सारे बच्चों का ये भी प्रॉब्लम था कि सर किसी ना किसी कारणवश कि जब हम लोग पढ़ रहे थे तो पढ़ते वक्त किसी ना किसी कारणवश हमारा बैकलॉग बन गया या किसी न किसी कारणवश हमारे कुछ चैप्टर्स बीच के छूट गए, तो उसे फ्लो टूट गया था हमारा, तो वो सब कुछ इस साल नहीं करना है।
जी सर, जी सर,
तो हम एक छोटी सी स्ट्रेटेजी पे आते जिससे हम साढ़े छह सौ प्लस मार्क्स लेकर आ सकते हैं, है ना।
बिल्कुल।
तो हम पूरे सब्जेक्ट्स की बात करेंगे, फिजिक्स की, केमिस्ट्री की, बायोलॉजी की, तीनों सब्जेक्ट्स की बातें करेंगे कि किन पॉइंट्स का हमें ध्यान रखना है फिजिक्स में, केमिस्ट्री में और बायोलॉजी में, है ना।
बिल्कुल।
तो सर आप पहले केमिस्ट्री का।
अच्छा बच्चों, स- यार आज पास पार्थ सर आज के सेशन में नहीं आ पाए, उनको डॉक्टर को जाना था, ठीक है, आज उनका डॉ- डॉक्टर का अपॉइंटमेंट था तो वहां गए हैं, ठीक है, चिंता मत करो, हम आपको बढ़िया सारी चीजें बताने वाले हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल
ओके, क्लियर है?
ठीक है।
तो यार जैसा कि अभी सर ने आपको बताया है कि साढ़े छह सौ मार्क्स आप किस तरीके से लेकर आ सकते हो, पूरे साल भर पढ़ाई करोगे तो अच्छी तरीके से। ओके, तो यहां पर मैं आपको केमिस्ट्री के बारे में बता देता हूं कि किस तरीके से आप चीजों को देखोगे, क्या-क्या चीजें हैं जो आपको देखनी है और क्या-क्या चीजें हैं जो आपको समझनी है। ओके, अभी अगर मैं बात करूं नीट 2000, अगर मैं बात करूं बेटा NEET 2023 का पेपर, ठीक है, अभी हमारे पास लेटेस्ट है तो इसी के बारे में बात कर लें। तो आपने यह देखा है यार, अगर मैंने इसका, मैंने इसका एनालिसिस किया तो मैंने ये देखा कि इसमें इलेवेंथ और ट्वेल्थ, बहुत सारे बच्चे ये बोलते हैं कि सर केवल हम इलेवेंथ पढ़ के चले जाएं, या सर हम अभी ट्वेल्थ कर रहे हैं तो ट्वेल्थ के साथ एग्जाम दे लें, तो ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का पढ़ करके मैं कितना टाइम कर सकता हूँ। ऐसे ही हमारे एक पेड बैच का स्टूडेंट था, नाम था जिसका देवडोन, वो बोल रहा था कि सर केवल मैं ट्वेल्थ ट्वेल्थ पढ़ के जाऊंगा। तब उसको पता लग गया होगा कि भैया ट्वेल्थ पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होता, क्योंकि इलेवेंथ इस बार केमिस्ट्री में लगभग लगभग 46% आई है और ट्वेल्थ लगभग लगभग 54% आई है। तो I hope आपको ये चीज तो समझ में आ गई बेटा कि मेरे को इलेवेंथ भी पढ़नी पड़ेगी और ट्वेल्थ भी पढ़नी पड़ेगी।
हाँ या ना? ओके, तो सर ये तो हम कर लेंगे, ये तो आपने बता दिया, बढ़िया बात है, लेकिन आप इस बैच में किस तरीके से पढ़ाने वाले हो ये भी तो आप बताओ। तो अब यहां पर आते हैं कि यार हमने जो पिछली बार गलतियां करी है उन गलतियों से आपको सीखना है और आपको हर एक चैप्टर को इंपॉर्टेंट मानते हुए पढ़ाई करनी है। आप ये ना सोचें कि सर वो चैप्टर तो फलाना चैप्टर बहुत ज़्यादा थ्योरी वाला है, मैं उसको नहीं पढ़ूंगा, या आपको कोई दूसरा चैप्टर लगा कि सर इसमें तो बहुत ज़्यादा लेंदी टॉपिक है, इसमें ये मैं नहीं करूंगा। आपको सब कुछ पढ़ना है। और इस सेशन को आप लाइक भी करते रहें यार, सेशन को लाइक भी करें क्योंकि आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। और अपने बाकी दोस्तों को भी बताना है। हाँ लाइव हूँ बेटा, मैं एकदम लाइव हूँ। हाँ, इस बार एनसीईआरटी के सिलेबस में जो भी चेंज होएगा बेटा उसी के अकॉर्डिंग हम आपको पढ़ाएंगे और उसी के अकॉर्डिंग आपका नीट का पेपर बनने वाला है। तो आपको उसके लिए निश्चिंत रहना है, इसीलिए हम आपके लिए लाइव बैच लेकर आ रहे हैं। जो भी चेंज आएगा हैंड टू हैंड वो आपको करवाएंगे और बढ़िया से आपको पढ़ाएंगे। ओके, तो अब मैं आपको बता दूं हम किस तरीके से पढ़ाने वाले हैं आपको और आपको किस तरीके से पढ़ना है। आपको शुरुआत इलेवेंथ से करनी है, क्योंकि हम बहुत सी बार अपने आप को कहीं ना कहीं ये समझते हैं कि यार ये तो हमें आता है, लेकिन पेपर में बेटा एक सिंपल सा क्वेश्चन आता है और वो भी कहीं ना कहीं हम गलत करके आ जाते हैं। बहुत सारे बच्चे क्लास इलेवेंथ के कुछ टॉपिक नहीं पढ़ के जाते, अरे यार ये तो हमें आता है, लेकिन पेपर में शायद उन्हीं से कोई क्वेश्चन आ जाए। ठीक है, तो वो चीजें कहीं ना कहीं हम मिस ना करें, इस बात का पूरा हमें ध्यान रखना है और बढ़िया से एग्जाम को क्लियर करना है। तो सबसे पहले हम इलेवेंथ क्लियर करेंगे, then उसके बाद ट्वेल्थ। ठीक है, वही पूरा बेसिक से होएगा बेटा। तो आपको भी पूरे साल भर बेसिक से पढ़ना है। इस बैच में बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो रिपीटर होंगे, तो मैं आपको भी ये कहना चाहता हूं बेटा जी कि आपको पूरे साल भर प्रॉपर प्लानिंग के तहत काम करना है। ठीक है, जो बेसिक वाला पोर्शन है उसको भी पढ़ना है और एडवांस तक लेकर चलना है। जीरो से जो एडवांस लेवल तक की प्रॉब्लम है वो आपको करवाई जाएगी, बढ़िया से आपको करनी है, बढ़िया से लगानी है। तो आपको बेसिक भी पढ़ना है प्लस एडवांस लेवल तक अपने लेवल को लेकर जाना है। सेम सिनारियो आपको ट्वेल्थ में रखना है। अब साढ़े पांच सौ प्लस स्कोर के लिए अगर हम बात करें तो ये काम तो आपको सबसे पहले करना है। और भाई आपको कसम है NEET 2024 की, 2023 की तो हमने आपको बहुत कसमें दी, आपने माना भी सही, लेकिन अब आपको मैं पहले से ही बोल देता हूं, क्योंकि यार सिलेक्शन होगा तो आपका होगा, नहीं होगा तो आपको होगा, आपका होगा। जिस तरीके से आज आपको बुरा लग रहा है ना, ये 2024 में नहीं लगना चाहिए। मेरा तो कहना यह है, जिस तरीके से आपको अभी 2023 का एग्जाम देकर के बुरा लगाना कि यार सर मेरे मेरे को बहुत बुरा लग रहा है, सर मेरे मम्मी पापा बोल रहे हैं कि सर मेरे को ये कर लेना चाहिए, सर मेरे को ये कर लेना चाहिए, आपके बोले कि सर मेरे मम्मी पापा सपोर्ट नहीं कर रहे हैं मेरे को। तो ऐसे बहुत सारे बच्चों के मेरे पास मैसेज आए भाई, ठीक है, मैं बता सकता हूँ बहुत सारे बच्चों के मैसेज वगैरह आए हुए हैं। तो आपसे मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप इस बार प्रॉपर नोट्स बनाना भाइयों, ठीक है। बहुत सारे बच्चे लापरवाही करते हैं, ठीक है, प्रॉपर नोट्स बनाइए और रेगुलर टेस्ट दीजिए। जो भी कोई डाउट आते हैं आप अपने डाउट क्लियर कीजिए। एक बच्चे को पढ़ने के लिए क्या चाहिए, उसको एक ढंग के प्रॉपर नोट्स मिल जाए, उसको ढंग के टेस्ट मिल जाए, उसके रेगुलर डाउट दूर हो जाए और एक्स्ट्रा में वो रिवीजन करे टाइम टू टाइम। और रिवीजन किस तरीके से करना है, मैं आपको सात दिन का टारगेट देता हूं। सात दिन में आप तीन दिन तो जो आपकी पढ़ाई चल रही है उसको करें, चार दिन आप इसको ले लें और लास्ट के तीन दिन में जो आप पढ़ रहे हैं वो तो पढ़े ही पढ़े, साथ में रिवीजन के लिए भी टाइम निकालें कि यार हमें सात दिन में जो पढ़ाया गया था उसको रिवाइज भी करना है, क्योंकि अगले संडे हमारा टेस्ट आने वाला है। तो इन सारी बातों को ध्यान रखना है बेटा, क्लियर है? तो यार ये सारी फीस बेटा सही है, अच्छे से आप कर सकते हो। तो आपको मैं ये बता रहा हूं 650 प्लस वाली स्ट्रेटजी तो ये आपको फॉलो करनी है, प्रॉपर शुरुआत से ही पढ़ाई करनी है, टेस्ट नोट्स प्रॉपर बनाने हैं, ओके, और छुट्टियां कम से कम करनी है। कहीं ना कहीं बेटा एक ये होता है डिसएडवांटेज, अगर आप सच, अगर आप मेरी क्लास में होते ना ऑफलाइन में, तो कहीं ना कहीं अगर आप एक दिन नहीं आते ना, मैं दो दिन तक आपको क्लास में नहीं घुसने देता, आपके पेरेंट्स से लिखवा कर लेकर आया, ले, लेकर मंगवाता कि सर ये इस वजह से नहीं आ पाया था। आपको वही डिसिप्लिन यहाँ पे रखना है, ठीक है, कि एक दिन की भी क्लास मेरे को मिस नहीं करनी है, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर मैं मिस करता हूं तो मैं उसको पूरी रात भर देखूंगा अगले दिन और फिर यहां पर आऊंगा। हाँ जी बेटा, ये लाइव है एकदम, पहले इलेवेंथ फिर ट्वेल्थ। आरंभ बैच में बेटा हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों पढ़ाएंगे। अब जैसे कि मैं बात करूं केमिस्ट्री में, अगर मेरे को ट्वेल्थ स्टार्ट करनी है बेटा, मैं डायरेक्ट स्टार्ट नहीं कर सकता। मेरे को पहले तो मैं बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ केमिस्ट्री पढ़ाना पड़ेगा, जिसमें मोल वगैरह के बारे में, सांद्रताओं के बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी, मोल के पार्ट को पढ़ाना पड़ेगा, फिर विलयन वाला चैप्टर में पढ़ा सकता हूँ। ऑर्गेनिक की बात करूँ, मैं ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक डायरेक्ट स्टार्ट नहीं कर सकता जब तक तुम्हें आई यू पी ए सी, समावयवता, जी ओ सी वाले पार्ट ना आ जाए, ठीक है। इनऑर्गेनिक में भी पीरियोडिक अगर तुम ढंग से नहीं पढ़ोगे तो तुम ट्वेल्थ वाला टॉपिक समझ नहीं पाओगे। तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों आपको ढंग से पढ़ना है, एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है, तो ढंग से इनको पढ़ना है बेटा। पूरे साल भर आप डेफिनेटली बढ़िया से बढ़िया स्कोर करोगे, जो आपने सपने में भी नहीं सोचा था ना, वो स्कोर आप करके लाओगे।
ठीक है। तो ये प्लानिंग आपको करनी है पूरे साल भर। और टेस्ट आप दे रहे हो, डाउट सोल्व कर रहे हो, रिवीजन लगा रहे हो, तो मेरे को नहीं लगता कि फिर इसके अलावा तुम्हें कोई एक्स्ट्रा स्ट्रेटजी करनी है। शॉर्ट नोट्स तुम बना सकते हो, शॉर्ट नोट्स तुम बनाओ अच्छे से, और लाइव रहेगा तो आप मेरे को बताते भी जाना कि सर मैंने ये चीज़ें बनाई है, आप मेरे को बता दो इसमें कोई चेंज करना है तो हम आपको बताएंगे भी सही। और जिन बच्चों के नंबर नहीं आ रहे हैं, जिन बच्चों के नंबर कम आ रहे हैं, तो अब तो हमने एक काम और करा है कि हम आपको टाइम टू टाइम चेक करेंगे कि किस बच्चे के कम नंबर आ रहे हैं, ठीक है। तो सारी चीजें आपको मैं यहां पर बताता हुआ चला जाऊंगा, और साथ में अभी आपको कुछ चीजें और बताएंगे पालीवाल सर, जो भी आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। हाँ जी सर, आइए सर।
बिल्कुल बिल्कुल सर। हाँ सर, एक बार अब थोड़ा सा अपन पहले एक बार बच्चों को बता देते हैं।
बिल्कुल।
हाँ कि आपको डिस्क्रिप्शन में ना एक Google form के लिंक दिख रही होगी, वहां पर आरंभ बैच को ज्वाइन करने के लिए लिंक है, आप उसको उस पर क्लिक करके Google form फिल कर सकते हैं, हमारी टीम आपको कॉल कर लेगी, है ना।
जी सर।
और इसके अलावा सर कुछ बच्चे नए हैं तो एक बार फिर से मैं बता देता हूँ कि जो क्लासेस होने वाली बेटा है ना, तो क्लासेस कब से स्टार्ट होगी? क्लासेस स्टार्ट होगी 22 मई से, ट्वेंटी सेकेंड मई से क्लासेस स्टार्ट होने वाली है। और ये जो बैच रहेगा ये कंप्लीट लाइव बैच रहने वाला है ना, पूरा का पूरा बैच जो है वो पूरा लाइव बैच होने वाला है। और जैसा कामेश सर बता रहे थे है ना कि आप लोगों में से जिसने पिछले साल इस साल नीट का पेपर दिया, अच्छे मार्क्स आए हैं, मतलब थोड़े ठीक मार्क्स आए थे लेकिन सर थोड़े कम रह गए सर, साढ़े चार सौ, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ नंबर आ गया सर, कॉलेज मिल पाएगा ना मिल पाएगा।
जी सर। हम्म।
तो अगर आप उस रेंज में रह गए हैं बेटा, तो आप अगर नेक्स्ट ईयर प्रिपेयर करते हैं तो उसके लिए स्टार्टिंग से ही आपके लिए अलग से एक ए स्टार बैच बनाया जाएगा, टॉपर्स बैच बनाया जाएगा। साथ ही साथ, साथ ही साथ एक बैकलॉग स्पेशल सीरीज ना, जैसे अभी कामेश सर बोल रहे थे कि भाई आपके बीच में क्लासेस छूट जाती है, है ना, या आपने बीच में क्लास छोड़ दी, तो उसको कवर अप करने के लिए ना ये बैकलॉग सीरीज ना इंडिया के किसी बैच में प्रोवाइड नहीं कर पा, करवाई जाएगी आपको, है ना।
हम्म, हम्म। हाँ, अभी तक तो
तो मोस्ट ब्रांडेड बैच जो है आरंभ बैच इस साल, उसमें एक और नया फीचर ऐड किया गया जो उसकी ब्रांड वैल्यू को बढ़ाता है, है ना, क्या? Backlog series.
Backlog.
तो बैकलॉग सीरीज हर महीने स्टार्टिंग में हम आप लोगों को, जैसे एक डेढ़ महीने की क्लासेस हो जाएगी, उसके बाद से हर महीने के पहले वीक में या महीना खत्म होने पर हम आप लोगों को एक्स्ट्रा क्लासेस प्रोवाइड करवाएंगे, जिसमें जो मैं उस महीने पढ़ाया गया है उसको कवर अप करेंगे फिर से, है ना।
जी सर।
और इसके साथ ही साथ कोर्स कंप्लीशन जो है बेटा वो नीट के काफी पहले, है ना, वैसे हमारा टारगेट है क्योंकि इस बैच में काफी सारे रिपीटर या ड्रॉपर बच्चे भी रहेंगे और काफी सारे क्लास ट्वेल्थ के बच्चे भी रहेंगे, तो क्लास ट्वेल्थ की बोर्ड एग्जाम्स के काफी पहले सिलेबस खत्म हो जाए ताकि आप बोर्ड्स पे भी अच्छे से कंसंट्रेट कर पाए और जिनके बोर्ड्स नहीं है वो नीट के लिए अच्छे से रिविजन कर पाए।
जी सर। बिल्कुल सर।
साथ ही साथ डेली परफॉर्मेंस ट्रैकिंग भी रहेगी, है ना। आपकी जितनी क्लासेस होंगी उन क्लासेस में से आपने कितनी क्लासेस अटेंड करी, कितने टेस्ट दे रहे हो, बिल्कुल कित
कितने टाइम तक आपने वो क्लास देखी है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं सर, खोला, अरे फिर या किसी दोस्त का फोन आ गया या कहीं चले गए कि यार घर पे ही तो बैठे हुए हैं, कौन सा सर देख लेंगे, बेटा सब डाटा दिखता है उसमें।
हाँ।
ठीक है। और हम आपको दिखाएंगे, एक दो बार इनको स्टार्टिंग में दिखाएंगे भी सही कि हाँ भाई धाकड़ बॉय ने इतने क्लास देखी, मीरा पाटीदार ने इतने मिनट तक क्लास देखी, हमने डेढ़ घंटे की क्लास ली, आपने चालीस मिनट देखी या पचास मिनट देखी, सब आपको बताया जाएगा, तभी रिजल्ट बनता है बेटा।
बिल्कुल। इसके साथ ही साथ बेटा जो लास्ट ईयर बातें थी वो तो सेम रहेगी, है ना, ये एडिशनल फीचर्स है इस साल।
जी
बाकी लास्ट ईयर वाले डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे आपको, टेस्ट होंगे, मॉक टेस्ट होंगे, वीकली टेस्ट होंगे, है ना। हर बार जब भी एक पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद में उसके कमिंग संडे में उसका टेस्ट जरूर होगा।
जी,
टेस्ट नियमित रूप से होंगे, होमवर्क रहेंगे। इसके अलावा आपको टीचर स्लाइड्स और टीचर्स नोट्स मिलेंगे। इसके अलावा साथ ही साथ स्पेशल शॉर्ट नोट्स भी हम इस बार आपको देने वाले हैं, है ना। और टीचर्स के बारे में तो आपको पता ही है बेटा, है ना, इंडिया के बेस्ट हिंदी मीडियम के टीचर्स आप लोगों के लिए है, है ना। बायोलॉजी आपको योगेश सर और पार्थ सर पढ़ाएंगे, साथ ही साथ केमिस्ट्री में कामेश सर और विक्रम सर रहेंगे, फिजिक्स में मैं और विपिन सर रहेंगे आपके लिए, ठीक है।
बायोलॉजी में आपको बिल्कुल, तो यार इन टीचर्स को का तो सर इनको परिचय देने की कोई जरूरत है ही नहीं, जो कि आपको हिंदी मीडियम में काफी टाइम से पढ़ा रहे हैं, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
हिंदी मीडियम का मतलब Doubtnut, जिनके लिए हम यहाँ पर लगातार खड़े हुए हैं, उनके लिए हर एक काम। अभी जब इनके NEET 2023 का एग्जाम आया था तो मतलब समय की सीमा को ही तोड़ दिया आपने, तो बारह घंटे प्लस क्लास ले डाली।
हाँ
मतलब इतना कहीं ना कहीं बेटा आपके लिए जो हम एफर्ट मार रहे हैं, हम भी ये चाहते हैं कि यार हिंदी मीडियम के बच्चे डॉक्टर बने, बढ़िया से बढ़िया स्कोर लेकर आ सके। अगर आपको ये देखना है बेटा कि यार टीचर का मतलब क्या है, टीचर किस तरीके से पढ़ा रहे हैं, आप उन क्लास को देखिए आराम से। बारह बारह घंटे तक टीचर्स ने यहाँ पर पढ़ाया हुआ है। तो आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि यार ये टीचर हमारे साथ मतलब आगे बढ़िया करेंगे या नहीं करेंगे। सब अपने आप में बेटर करना चाहते हैं कि हाँ यार हमें इन बच्चों का रिजल्ट निकालना है, बढ़िया से निकालना है, क्योंकि ये हिंदी मीडियम वाले बच्चे अगर ढंग से मेहनत कर लेंगे तो निकाल सकते हैं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल, है ना।
जी सर,
और ये बैच का जो ऑफर प्राइस है बेटा ध्यान रखें, ये केवल पंद्रह मई तक ही ऑफर प्राइस है। ऐसे बैच तो वन वन ट्रिपल नाइन का, लेकिन आपको सिक्स ट्रिपल नाइन मतलब सात हजार में बैच मिल जाएगा, लेकिन कब? पंद्रह मई तक, है ना। और आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, नीचे जो Google form है उस पे भी लिंक पर आप क्लिक करके Google form के में अपनी डिटेल्स डाल सकते हैं, है ना। नंबर याद रखें 01247158250, या अगर आप खुद से भी बैच ले रहे तो आप कूपन कोड आरंभ लगा सकते हैं ऐप में डायरेक्ट। चलो इसी प्रकार से, इसी प्रकार से हम थोड़ी सी फिजिक्स को लेकर भी चर्चा कर लेते हैं।
फिजिक्स के बारे में बता दीजिए सर आप इनको।
बिल्कुल सर, है ना, फिजिक्स और बायोलॉजी के लिए भी चर्चा कर लेते हैं। मैक्सिमम बातें जो कामेश सर ने बताई है, है ना, मैक्सिमम का बातें जो कामेश सर ने बताई वो कॉमन रहेगी सब सब्जेक्ट्स में। देखो यार, नीट निकालने का क्या सीधा सा तरीका है, सीधा सा तरीका है, अगर आप, अगर आप नोट्स, है ना, जैसे कामेश सर ने यहाँ पर बताया, अगर आप नोट्स बढ़िया ढंग से बनाते हैं, नोट्स सभी सब्जेक्ट में अच्छे से बनाने हैं, आपको टेस्ट नियमित रूप से देना है और रिवीजन अच्छे से करना है। तो रिवीजन में हम बैकलॉग सीरीज चलाएंगे, आपका अगर बैकलॉग नहीं भी होता है तो भी आप उससे रिवीजन कर सकते हैं।
साथ ही साथ प्रॉपर नोट्स आपको पहले ही दिन से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के अलग-अलग कॉपीज बनानी है। साथ ही साथ है ना, अगर आपने लास्ट ईयर पढ़ा हुआ था, आपके नोट्स ऑलरेडी बने हुए, तो उसमें आप क्लासेस के दौरान कुछ अगर चेंजेस लगते हैं तो वो कर सकते हैं। और साथ ही साथ दूसरी कॉपी आपको जो है वो आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए बनानी होगी ना। तो फिजिक्स के लिए स्पेशली मैं बोल देता हूं भाई कि आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस बिल्कुल जोरदार धमाकेदार क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी ही होगी, चाहे जो हो जाए ना। दिन में जितने ज्यादा क्वेश्चंस लगा सकते हो, जितने ज्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो, उतने ज्यादा प्रैक्टिस करने होंगे, है ना। मैं आपको भर भर के क्वेश्चंस दूंगा, भर भर के क्वेश्चंस दूंगा। मतलब कि अगर मान के चलो आप टोटल क्वेश्चंस मानोगे तो दस हजार के पार केवल फिजिक्स में क्वेश्चंस हो जाएंगे आपके। सारा सिलेबस मिलाकर आपके इन क्लास क्वेश्चंस रहेंगे, उसके अलावा आपके होमवर्क में डीपीपी में क्वेश्चंस रहेंगे, उसके अलावा एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी मैं अपने लिए स्पेशली फिजिक्स में, क्योंकि मुझे पता है फिजिक्स में काफी सारे बच्चे जो होते हैं ना, उनका मामला गड़बड़ हो जाता है, क्वेश्चंस ढंग से प्रैक्टिस नहीं हो पाते, है ना।
जी बिल्कुल
और ईमानदारी वाली बात बता रहा हूं आपको, है ना, आप लोग चाहो तो हम लाइव कॉल अरेंज कर सकते हैं। ऐसे काफी सारे बच्चे जिन्होंने इस साल पेपर दिया और पेपर आने के बाद में एक ही बात बोली कि सर हर एक सवाल, हर एक सवाल आपने जो नोट्स कॉपी में लिखवाया था उसी से आया, या आपने जो फॉर्मूला कॉपी में लिखवाया था उसी से आया। और इनफैक्ट जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाए थे, काफी सारे क्वेश्चन बिना वैल्यू चेंज किए same as it is NEET के पेपर में आए हैं।
सर, कल ही मेरे पास एक लड़की का कॉल आया जिसका नाम था प्रेरणा तिवारी, शायद इनमें से कोई हो तो देख लेगी।
बिल्कुल,
तो सर उसने डायरेक्ट सबसे पहले यही बोला, thank you sir.
हाँ हाँ सर, बिल्कुल, हाँ।
मतलब फिर उसने उसकी अपनी बात स्टार्ट करी जो भी उसको पूछना था कि सर मेरे इस बार इतने नंबर बन पा रहे हैं, लेकिन मैं एक बार और मेहनत करूंगी। उसके ट्वेल्थ के साथ ही उसने दिया था तो उसके चार सौ साढ़े चार सौ मार्क्स बन रहे हैं। मैं कि एक बार बेटा और ट्राई कर तो डेफिनेटली निकाल सकती है।
बिल्कुल
तो उन बच्चों का जो हम मतलब जो हमें अब रिटर्न मिल रहा है ना, वाकई में बहुत अच्छा मिल रहा है कि यार हमने बच्चों के लिए इतना बढ़िया किया और वो बच्चे कहीं ना कहीं भी ये बात समझते हैं। तो यार ये चीजें देख करके काफी अच्छा लगता है। आप भी डेफिनेटली बढ़िया करोगे बेटा, बस आपको पूरे साल भर पूरी ईमानदारी से पढ़ाई करनी है, ठीक है। असफलता के हजार कारण हो सकते हैं, एक अच्छा कारण मेरे को बता दो बस आप, ठीक है। तो आप बढ़िया से यहाँ पर पढ़ाई करो इस बैच में। जैसा कि अभी सर ने बताया है कि आपको क्वेश्चंस इतने करवाए जाएंगे, इतने करवाए जाएंगे, आपको एक्स्ट्रा कोई खर्चा करने की जरूरत ही नहीं है। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर मैं ये, मेरे को कौन-कौन सी बुक खरीदनी चाहिए। आप यहाँ पे कोर्स में आओ, हम आपको सब प्रोवाइड करवाएंगे, ठीक है। आपको अभी जैसा कि सर ने बताया, आपको प्रैक्टिस शीट प्रोवाइड करवाई जाएगी, मॉक टेस्ट आपको दिलवाए जाएंगे, आपको बढ़िया से बढ़िया सारी चीजें कवर अप करवाई जाएगी। और अभी इस बैच में सर बहुत सारे अपने बोर्ड्स वाले बच्चे भी ऐड होंगे, तो चिंता मत करो, तुम्हारे लिए भी लास्ट में हम सारी व्यवस्था करवा देंगे कि तुम्हें परेशानी ना होना पड़े कि सर हमारे बोर्ड आ रहे हैं तो हमें अब कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी चाहिए, वो भी सब आपको मिल जाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
तो आप इस बैच में सब कुछ पा सकते हो जो एक स्टूडेंट के लिए जरूरी होता है।
चलिए चलिए, हाँ तो बेटा फिजिक्स में सबसे पहली बात आपको क्वेश्चंस रेगुलर प्रैक्टिस करने होंगे। नोट्स की बात हो ही चुकी है तो दो कॉपी बना लो आप, एक नोट्स कॉपी और एक क्वेश्चन प्रैक्टिस कॉपी। और इसके अलावा जितने सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाए जा रहे हैं आपको, वो सारे क्वेश्चंस आपको अलग से नोट करने होंगे। इसी प्रकार से, इसी प्रकार से बेटा आपको स्पेशल है ना, जैसे आखिरी आखिरी में जब नीट का एग्जाम करीब आने लगेगा तो स्पेशली फिजिक्स की एनसीईआरटी में क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो सारा अंडरलाइन करा हुआ एक एक पेज पे इंपॉर्टेंट पॉइंट मार्क करा हुआ जो है वह सारे पॉइंट्स आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा ना। आप टेलीग्राम चैनल जाकर देख सकते हैं। इसी साल नीट के एग्जाम के एक महीना पहले, 15-20 दिन पहले मैंने बहुत सारे एक्स्ट्रा शॉर्ट नोट्स और इसके अलावा एनसीईआरटी की पीडीएफ प्रोवाइड करवाई थी, जिसमें हर एक पन्ने पे अंडरलाइन करके दिया था कि भाई ये ये इंपॉर्टेंट है, ये सब कुछ करना है आपको एनसीईआरटी से। और बहुत सारे जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है वो उन्हीं लाइन से उठकर आए हैं सीधे सीधे, ठीक है। एनसीईआरटी का जो सिलेबस चेंज हुआ है बेटा वो अपग्रेड कर लेंगे हम लोग। आपको जो भी बताया जाएगा वो लेटेस्ट सिलेबस या लेटेस्ट पैटर्न पर होगा, वही आपको बताया जाएगा और वही पढ़ाया भी जाएगा, ठीक है। चलिए, तो यही सारी बातें आपको फिजिक्स में ध्यान रखनी है। इसके अलावा जो भी क्लासेस होंगी उसके शॉर्ट नोट्स भी स्पेशली मैं प्रोवाइड करवाऊंगा। इसके अलावा फिजिक्स और केमिस्ट्री के साथ साथ बायोलॉजी की भी कुछ बातें मैं बता देता हूं। पार्थ सर से मेरी बात हुई थी आज सुबह, तो पार्थ सर बोल रहे थे कि भाई अगर साढ़े छह सौ प्लस मार्क्स बायो में लेकर आने हैं तो जो पार्थ सर बोल रहे उतना उतना पढ़ लो, है ना। मतलब पार्थ सर ने जो जो क्लास में आपको कराएंगे पार्थ सर, इसके अलावा जितने नोट्स सर क्लास में करवाएंगे, जितने क्वेश्चंस क्लास में करवाएंगे, है ना। जैसे अगर आपको याद हो तो डॉक्टर साहब सीरीज में दस हजार प्लस क्वेश्चंस हो गए थे। तो जो नीट में, नीट में आपको स्पेशली बायो में क्वेश्चंस आए हैं, जैसे पार्थ सर ने मुझे बताया कि भाई जितने क्वेश्चन आए थे, है ना, सौ क्वेश्चन में से नाइन्टी क्वेश्चंस जो एग्जैक्ट, एग्जैक्ट सेम क्वेश्चंस थे, ठीक है। तो यही सारी स्ट्रेटेजी आपको फॉलो अप करनी है, यही आपको क्लास इलेवेंथ के पूरे सिलेबस में, क्लास ट्वेल्थ के पूरे सिलेबस में करना है, और साथ ही साथ, साथ ही साथ आपको यही सब कुछ फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो तीनों सब्जेक्ट्स में करना है। आराम से, बढ़िया तरीके से, प्यार से अगर आप रेगुलरली क्लासेस फॉलो करते हैं ना, सबसे पहले तो मैं वादा चाहूंगा सभी बच्चों से, कमेंट्स में, कमेंट्स में एक सभी बच्चों से वादा चाहूंगा कि आप लोग रेगुलर क्लास करेंगे, है ना। सबसे पहला वादा, सबसे इंपॉर्टेंट सी बात है, regular class, daily class, daily class करना है, साथ ही साथ डेली नोट्स बनाने हैं, डेली क्वेश्चंस करने हैं, होमवर्क के जो क्वेश्चंस मिलेंगे, डीपीपी के जो क्वेश्चंस मिलेंगे, और हमेशा टेस्ट देना है, कोई भी टेस्ट नहीं छोड़ना है। अगर आप इतना, अगर आप इतना आने वाले दस महीनों तक लगातार कर लेते हो, नौ से दस महीनों तक लगातार कर लेते हो, तो मैं बोल रहा हूं आपके नीट में सिलेक्शन से, सिलेक्शन आपका नीट में कोई नहीं रोक सकता। आपके नीट में छह सौ, साढ़े छह सौ से नीचे मार्क्स आ ही नहीं सकते।
हाँ, पहले पूरी इलेवेंथ ट्वेल्थ दोनों पढ़ाई जाएगी बेटा। अच्छा, इलेवेंथ होगी या ट्वेल्थ होगी बेटा, वो तो चैप्टर पे डिपेंड करता है, वो सब्जेक्ट पे डिपेंड करता है। जैसे फिजिक्स में मैं कुछ इलेवेंथ के चैप्टर्स के अंदर कुछ ट्वेल्थ के चैप्टर्स पढ़ाऊंगा, ताकि बोर्ड के काफी पहले क्लास ट्वेल्थ भी खत्म हो जाए। ठीक है, हाँ भाई, तो क्या सभी वादा करते हैं कि ये केवल चार पॉइंट है ना, ऐसा नहीं बोल रहा हूं मैं तो कि तू बारह बारह घंटे पढ़, पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़, नहीं है ना। अगर आप ईमानदारी से क्लासेस रन करते हो, आपकी रेगुलर क्लासेस होंगी, क्लासेस मैक्स टू मैक्स पांच छह घंटे की हो जाएंगी, दो दो घंटे की भी क्लास होती है तो उसके बाद में आप पांच से छह घंटे के अंदर अंदर ये सब कुछ कर सकते हैं ना। तो क्लासेस के अलावा अगर आप पांच से छह घंटे डेली, सबसे इंपॉर्टेंट सी बात, डेली नियमित रूप से पढ़ते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन पा लेंगे। हाँ भाई, क्या सभी तैयार है इसके लिए? एक बार जल्दी से लगा दो कमेंट्स में आग। बायोलॉजी में क्लास इलेवेंथ होगा ट्वेल्थ होगा बेटा, वो पार्थ सर आपको बता देंगे।
सारी चीजें आपको बढ़िया से बढ़िया कवर अप करवाई जाएगी। अब मैं आपको थोड़ा सा ये बता देता हूं कि 650 प्लस नंबर लाकर आने हैं आपको, तो किस सब्जेक्ट में कितने कितने नंबर आपको चाहिए। अगर मैं बात करूं यार, तुम्हारे नीट के एग्जाम में सबसे बड़ा पोर्शन है बायोलॉजी।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
तो यार अगर आप बायोलॉजी में पूरे साल भर मेहनत करते हो, क्योंकि आपको बायोलॉजी के लिए कम से कम बेटा 345 प्लस स्कोर करना पड़ेगा यहां तक पहुंचना है तो। और मैं तो आपको ये कहूंगा कि अभी आप अपना गवर्नमेंट कॉलेज सिक्योर करने की सोचें कि 600 प्लस मेरे नंबर आ जाए ना, मेरा गवर्नमेंट कॉलेज तो सिक्योर हो गया, ठीक है। और उससे ऊपर अगर मेरे को लेकर आना है तो मेरा जो दिल्ली एम्स का सपना है, फिर मेरा एक बढ़िया पीजीआई चंडीगढ़ कॉलेज है वहां पे जाने का सपना है, बहुत अच्छे अच्छे कॉलेज है उनमें जाने का सपना है, तो उसके लिए फिर आपको और मेहनत करनी है। तो 345 प्लस तो आपको बायोलॉजी में लाने ही लाने हैं। अपने जो डेस्क है जहां पर बैठ के आप पढ़ाई करते हो वहां चिपका लो कि मेरे को 650 प्लस लगाने हैं। यार एक बच्चे को जब एक, एक सर कोटा में जब मैं पढ़ा रहा था, ठीक है, उस टाइम पर एक बच्ची के घर पे मैं गया था जिसका नाम था विजेता तिवारी, उसके डेस्क के ऊपर उसने लिखा हुआ था ए I R one कि ये मेरे को लेकर आनी है। तो कहीं ना कहीं आपके अंदर भी ये मोटिवेशन होना चाहिए कि मैं 345 प्लस तो इसमें लेकर आऊंगा या लेकर आऊंगी। अब बात करें यहां पर केमिस्ट्री में, केमिस्ट्री का पेपर अगर इस बार का मैं देखूं तो एक दो क्वेश्चन, अगर मैं तीन चार क्वेश्चन छोड़ दो, चलो बाकी क्वेश्चन तो आप लगा सकते थे, ठीक है, 50 क्वेश्चन में से 45 से हमें करने होते हैं, उनमें से वो क्वेश्चन हटा दो तो आप डेफिनेटली बेटा आराम से बयालीस तियालीस क्वेश्चन लगा सकते थे। अगर बाई चांस कोई ज्यादा थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ गया, कोई ज्यादा ही उसमें थ्योरी, थ्योरी वाली चीजें पूछ ली, वो आपसे नहीं हो पाई, लेकिन बाकी तो चीजें आप कर सकते थे डेफिनेटली, हाँ है ना। तो आप डेफिनेटली इसमें आराम से 150 प्लस स्कोर लेकर आए। और जैसा कि अभी आपको सर ने बताया, पूरे साल भर अगर आप ढंग से तैयारी करोगे तो इसमें भी आराम से आप 150 प्लस स्कोर लेकर आ सकते हो, जो कि आपकी गवर्नमेंट मेडिकल सीट को पक्का करेगा।
इन बातों को आपको ध्यान रखना है।
बिल्कुल। अच्छा सर एक छोटी सी बात ऐड कर देता हूँ। हाँ फिजिक्स मैं ही पढ़ाऊंगा ना, काफ़ी सारे बच्चे कमेंट्स में कर रहे थे, बेटा चिंता ना करो, फिजिक्स मैं ही पढ़ाऊंगा, कामेश सर केमिस्ट्री पढ़ाएंगे, पार्थ सर बायोलॉजी पढ़ाएंगे, ठीक है।
जी सर। हाँ बिल्कुल। जी।
तो मुझे उम्मीद है ये वाला सेशन आप सभी के बहुत ज़्यादा काम आएगा और साथ ही साथ सभी बच्चे वादा करते कि हाँ सर इतना हम हंड्रेड परसेंट करेंगे ही करेंगे, है ना।
जी।
तो आपको वीडियो में जो इंपॉर्टेंट बातें बोली गई थी अगर वो समझ में आई तो नीचे कमेंट जरूर करना। साथ ही साथ, साथ ही साथ आप लोगों को है ना ये सार चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ध्यान रखने हैं ना। तो अगर आप फॉलो करोगे, आप वादा करते हो तो नीचे कमेंट में जरूर लिखना कि हाँ सर हम वादा करते हैं, हम तैयार है पूरी तरीके से NEET 2024 को फोड़ने के लिए, ठीक है ना सर।
बिल्कुल। बिल्कुल सर, बिल्कुल।
एक बार हाँ फिर से एक बार पीपीटी चेंज, ठीक है एक मिनट इधर ही है।
जी सर। हाँ जी।
हाँ तो एक बार फिर से थोड़ा सा बता देते हैं।
कोर्स के बारे में इनको बता देते हैं,
हाँ तो भाई क्लासेस ध्यान रखना है कब से शुरू हो रही है, बाईस मई से शुरू हो रही है। सारी क्लासेस जो होंगी लाइव क्लासेस होंगी, आपको रैंकर्स बैच अलग से मिलेगा, साथ ही साथ
जो बढ़िया करेगा उसको अलग से रैंकर बैच में हम डालेंगे।
बिल्कुल, और इसके अलावा आपको बैकलॉग सीरीज अलग से प्रोवाइड करवाई जाएगी, आपका डेली परफॉर्मेंस चेक होगा, इसके अलावा डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे, क्लास में डीपीपीज मिलेंगे, टेस्ट होंगे, होमवर्क, टीचर स्लाइड्स और टीचर्स के नोट्स भी आपको मिलेंगे, है ना।
बिल्कुल।
और सारे फैकल्टीज आपके वेल नोन फैकल्टीज है, सभी से आप लोग काफ़ी बार पढ़ चुके हैं, काफ़ी बार यूट्यूब पे आपने क्लासेस भी देखी होंगी।
जी सर।
और पंद्रह मई तक के लिए आप zero one two four five seven one five eight two five zero पर कॉल कर सकते हैं, है ना।
ठीक है,
तो मुझे उम्मीद है ये वाला सेशन आप लोगों के लिए बहुत बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। आप सभी अपना टारगेट जो है वो पहले दिन से ही सेट रखेंगे और इसके अलावा पूरी पूरी मेहनत करेंगे ना। मेहनत आप नहीं करोगे, मेहनत हम भी करेंगे, हम मिलकर मेहनत करेंगे सभी लोग।
बिल्कुल। यार हमें तो लगता है कहीं ना कहीं हम आपसे ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। आपको उतनी मेहनत कर लेनी है जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए बेटा, बस फिर आप आगे चल करके बहुत अच्छी लाइफ जियोगे बेटा, जो आपने सोची नहीं होगी, ठीक है। आप बहु-, आप में से बहुत सारे बच्चे होंगे किसी देहात गांव से बिलोंग करते होंगे, जहां पर कोई आप कि आप आपके गांव के पहले डॉक्टर बनोगे, तो आप सोचो कि आपको एक्स्ट्रा कोई मोटिवेशन की जरूरत नहीं है। आप पढ़ाई करो, आपकी जो आर्थिक स्थिति है वही आपका मोटिवेशन है, ठीक है। तो आप उस स्थिति से अपने आप को बाहर निकालोगे, अपने परिवार वालों का नाम रोशन करोगे, उन्होंने जो लाइफ नहीं जी है वो लाइफ आप उनको बताओगे, उनको आगे फ्यूचर में दिखाने वाले हो, तो आप डेफिनेटली ट्राई करो यार, ठीक है। आपके परिवार वालों ने ऐसे सपने नहीं देखे होंगे कि यार हम कहाँ से इतने बड़े, इतने बढ़िया लाइफ स्टाइल जिएंगे, हम कहाँ पर ऐसे गांव से बिलोंग करने वाले, हमारा बच्चा तो बस यहाँ पे थोड़ा बहुत काम कर ले, आईटीआई वगैरह कर ले जिसमें सही हो जाएगा।
बिल्कुल सर,
आप मेहनत करो, ठीक है। हमें सपने देखने चाहिए और उनको पूरा करने के लिए हम आपके लिए यहाँ पर आए रहे हैं यार, बस आप मेहनत करो।
बिल्कुल सर, बिल्कुल, है ना, है ना कि मेहनत आपकी रहेगी, है ना, हम आपके साथ रहेंगे और भविष्य आपका है और सफलता भी आप ही को मिलेगी।
जी सर, बिल्कुल
ठीक है, तो हम ये वाला सेशन यहीं पर ही एंड करते हैं।
बिल्कुल।
हम मिलेंगे आने वाले समय में। Thank you, tata, bye bye, all the very best और मिलते हैं लाइव क्लासेस में आरंभ की 22 मई से। Tata, bye bye.
ओके बच्चों, Bye bye.